samajwadi party के नेता अखिलेश यादव ने मंगलवार को जनता के नाम एक पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने देश के इतिहास से लेकर वर्तमान तक के हालात बयां करते हुए लोगों को जागरूक करने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि देश जब आज़ाद हुआ था तो आज़ादी के आंदोलन में जो लोग शामिल नहीं थे, जो लोग देश के सिद्धांत और मूल्यों को नहीं जानते हैं, वो लोग सत्ता में बैठ गए हैं और इस नाते वो सत्ता में बैठकर सिद्धांत की राजनीति करने वालों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस समय देश में एक ही फार्मूला है कि आप जो नेता दूसरे राजनीतिक दलों के हैं और आपके साथ नहीं हैं, उनको आप लीगल मामलों में फंसा दीजिए और उनकी इमेज को ख़राब कर चुनाव जीतने की कोशिश करें। etv bharat के लिए लखनऊ से अखिलेश तिवारी।